नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Rajasthan samachar. चलिए राजस्थान की शाम की चार बड़ी अपडेट जान लेते हैं। चलिए प्रदेश की पहली और सबसे बड़ी खबर जान लेते हैं। राजस्थान में बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले, एक्सपर्ट बोले तीसरी लहर से ज्यादा घातक हो सकती है चौथी लहर। कोरोना के कारण पिछले दो साल से दुनिया भर में लाखों की जान जा चुकी है। हमारे देश में भी कोरोना की तीसरी लहर आ चुकी है और चौथी लहर को लिए आशंकाएं जताई जा रही है। ये तीसरी लहर से ज्यादा घातक होगी। राजस्थान में भी लगातार कोरोना के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं। हालांकि राहत की बात यह है कि राज्य में कोरोना के चलते ओ डी पी की संख्या तो बढ़ी है, लेकिन भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या कम है। राज्य के सबसे बड़े खास तौर पर कोरोना के इलाज के लिए डेडिकेट अस्पताल are U H S में कुल आठ मरीज भर्ती हैं, जिनमें तीन आई सी यू में है, जबकि आठ को वार्ड में रखा गया है। उनमें गंभीरता ज्यादा देखने को मिल रही है, यानी राज्य में जो मरीज मिल रहे हैं वे ओमिक्रॉन के रूप में तीसरी लहर से काफी ज्यादा गंभीर हैं। जी दोस्तों, अब जो चौथी लहर में जो कोरोना के केस मिल रहे हैं उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है और कोरोना की चौथी लहर राजस्थान में जून या जुलाई तक आ सकती है। चलिए अगली अपडेट जानते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में ज्यादा परेशानी हो रही है बिजली कटौती को लेकर। राजस्थान में भीषण गर्मी का दौर जारी है। तेज गर्मी के चलते कूलर ए सी चलने की वजह से रोजाना बिजली की खपत बढ़ गई है। सवाई माधोपुर में सामान्य दिनों में बीस लाख यूनिट से बढ़कर करीब बत्तीस लाख यूनिट रोजाना पर पहुंच गई है। मांग के मुकाबले सप्लाई नहीं होने से शहरी क्षेत्र से लेकर ग्रामीण क्षेत्रों में बिजली कटौती की जा रही है। तेज गर्मी व प्रभावी मेंटेनेंस नहीं होने से बिजली लाइनों, ट्रांसफार्मर आदि में फॉल्ट भी बढ़ गए हैं। इसी के साथ कम वोल्टेज की समस्या भी आने लग रही है। दोस्तों, आपके क्षेत्र में कितनी हो रही है बिजली कटौती, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। चलिए अगली अपडेट जानते हैं। राजस्थान में आज होगी बरसात, इन जिलों को मिलेगी गर्मी से राहत। राजस्थान में झुलसाने वाली गर्मी के बीच राहत भरी खबर सामने आ रही है। प्रदेश में आगामी दो तीन दिनों में कई जिलों में तेज हवाओं के साथ बरसात की संभावनाएं जगी हैं, जिससे तापमान व लू में हल्की गिरावट के साथ गर्मी से भी कुछ राहत मिलने के आसार हैं। हालांकि इसका असर सीमित जिलों में सीमित समय के लिए रहेगा। वहीं बरसात की बूंदाबांदी के रूप में ही बरसेगी। इसके बाद फिर से गर्मी का कहर शुरू हो जाएगा। मौसम केंद्र के अनुसार सोमवार को जयपुर संभाग में कहीं कहीं पर बादलों की गरज के साथ बरसात होने की संभावनाएं हैं। चलिए अगली अपडेट जानते हैं। सोलह रुपए का प्याज अब पांच रुपए में बेचने को मजबूर है किसान। दुबई, थाईलैंड तक सप्लाई होने वाला सीकर का प्याज आज खुद को ही हालात पर रो रहा है। कोरोना के बाद अब मौसम की मार से मीठे प्याज के स्वाद को भी कड़वा कर दिया है। दरअसल देश में महाराष्ट्र के नासिक के बाद शेखावाटी के सीकर के मीठे प्याज पसंद किया जाता है। हर साल बम्पर पैदावार से किसानों को लाखों का मुनाफा होता है, मगर इस बार किसानों को प्रति क्विंटल लागत के हिसाब से दो से तीन लाख रुपए का घाटा हो रहा है। किसानों को सोलह रुपये लागत से तैयार एक किलो प्याज के अब पाँच रुपए ही मिल पा रहे हैं। चलो दोस्तों, किसानों को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। दोस्तों, ये थी राजस्थान की शाम की ताजा अपडेट। ऐसी ही अपडेट जानने के लिए अभी करें Rajasthan samachar को सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।